अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेजिए और बेल अकिन को भी प्रेस कर लेजिए हम लोग गिफ्ट के टॉपिक को पढ़ रहे थे पिसली वीडियो जो आपका इस गिफ्ट के टॉपिक का पार्ट वन है वह यहां किस एक्स्टन तक कर सकते हो क्या उसकी लिगल फॉर्मलिटीज है और किस सिच्वेशन में यहां पर एक गिफ्ट आपका वोइड होगा वो सारी चीज़े कवर कर चुके हैं आज की वीडियो के अंदर जो पार्ट वन है उसी को मैं कंटिनियो कर रहा हूं इसके अंदर हम ल पर चेले आपका जो काइंट सफिफ्ट की बात करता है उसके अंदर आपकी चीज है हीवाविल इवस की बात करता है मतलब gift for the consideration की यहां पर बात करी गई है हीवाव का मतलब क्या होता है गिफ्ट होता है और इवस का मतलब आपका होता है कुछ consideration का दिया जाना तो मतलब gift for consideration होगा तो वो आपका हीवाविल इवस कहलाएगा as it has been already mentioned in the beginning that the gift of a transfer of property without the consideration gift क्या होगा जनरली आपका की बिना किसी भी consideration का जो चीज दी जाएगी वो आपका gift होता है this हीवाविल इवस departs from the original definition हीवाविल इवस is a transaction made up for the two mutual or reciprocal gifts between the two persons one gift was from the donor to the donny and other one donny to the donor मतलब यहाँ पर दो gift की बात हो रही है कि एक person यहाँ पर क्या करेगा gift अब जनरल क्या example समझ लेते कि A और B दो persons है यह वाला जो A person है वो B को बोलता है कि मैं आपको कुछ gift दूँगा अब जो B person है वो बोलता है कि आप अगर मिरे को gift होगे तो यहाँ पर मैं आपको कुछ gift करा जो इसके पास आया वो उसके लिए क्या बनगी consideration बनगी उसके बदले में इसको कुछ दे दिया तो यहाँ पर इसके लिए gift बन गया तो interview आपका हो रहा है और प्लस आपका हो इस वरसा कुछ भी चीज का दिया जाना एक दूसरी की चीज के बदले में तो यहाँ पर यह इंदर माना गया है gift for consideration के regarding यहाँ पर बात करता है उसके बाद आपकी कुछ conditions रहती है कि किस situation के अंदर एक परसन यहाँ पर अपनी property को हिवा बिल इवस के थूँ आपके concept यहाँ पर ट्रांसफर कर सकते हो प्रोपर्टी को तो वो आपकी चीज है actual payment of consideration on the part of the donny is necessary मतलब कि donny जो person यहाँ पर प्रोपर्टी लेने वाला person है उस person के दवारा actually कुछ ने कुछ आपका consideration donor person को दिया जरूरी रहेगा उसके बाद आपका दूसरा है bona fide intention on the part of the donor to invest the property या फिर diverst himself in the position of the property and to convert it upon the donor मतलब ऐसा कोई भी person ऐसा जिसके direct intention है कि वो अपनी property दूसरे किसी भी person को देना चाहरा है दूसरे से कुछ उसके बदले में कुछ है लेना चाहरा है तो यह चीज हो रही है यह आपकी इसके अंदर pre-requisite हो जाएंगी एक हीबाविल इवाज को validly perform करने के लिए लेकिन जो high court of एक आपका Calcutta है, Medros है, Lahore, Allahabad high court है ना वो इन सब चीजों की मतलब की जो हीबाविल इवाज है उसको यहाँ पे क्या मानना उसने एक sale के form में बोलता है तो इमोबिल प्रोपरटी जिसकी value 100 रुपीज से उपर हो तो वो आपकी यहाँ पे क्या रहेगी रजिस्टर करनी जरूरी रहेगी as per section 54 of the TPA, TPA का 54 आपका बात करता है sale की तो यह आपके जो high court हैं, Calcutta का, Madros, Lahore और Allahabad, इन्होंने क्या बोला कि यह सारे आपके यह जो चीजे हैं हिबाविल इवाज आपका यह के sale के form में माना जाएगा तो यही main चीजे हैं इसके अंदर थे आपकी उसके बाद आपका आजाता है हिबावा शर्तुल इवाज, हिबावा शर्तुल इवाज जो आपकी चीजे है वो आपका शर्त वर्ड से निकल रखा है, शर्तुल, शर्त मतलब कोई condition का लगाया जाना मतलब कुछ stipulation यहाँ पर थी, शर्त means stipulation, the हिबावल शर्त वर्ड इवाज means a gift made with the stipulation for a return अब इसके अंदर आपका है जैसे कि हिबावल इवाज था, उसके अंदर payment of consideration वो आपकी एक तरीके से हो सकती है postpone करी जा सके, कि मतलब जो consideration आप दोगे मेरको बाद में दे देना, मैं आपका property अभी gift कर देता हूँ लेकिन जो यहाँ पर शर्त व लिबाज है, जो इसके अंदर आ रहा है, उसके इसके अंदर क्या रहेगा as the consideration is not immediate, the delivery of possession is essential, वो तो अपके पोनाने में था, the transaction become finally, final, immediately on the delivery of the possession when the consideration is paid, it assumes the character of the sale and is subject to the preemption, शूपा का property एक तरीके से पार्ट बन जाता है मतलब बात ओले किसी शर्त का लगाया जाना, immediately आप payment करोगे, side से आपको कोई चीज मिल जाएगी तो एक तरीके से है, तो sale का कुछ पार्ट, लेकिन वो हीबा बिल, हीबा बा शर्त लिवाज के अंदर आजाता है, कि कुछ आपने शर्त रखी थी, कि कोई consideration यहाँ पर मेरे को दोगे, तब ही मैं आपको कोई चीज ट्रासफर है, जो करूँगा तो यह, इसके अंदर अगर कुछ conditions को follow करें, तो condition यहाँ पर बोलती है, as in case of Hiba, जैसे उसके case में था, यहाँ पर भी क्या है, delivered your possession is necessary, यहाँ पर भी आपको चाहिए, दूसरा बोलता है, रिवो केबल अंटिल इवाज इस पेड, जहां तक, मतलब कि यह, जो gift आप दे रहे ह आपका, जो यह चीज़ आपकी, यह, रिवो केबल निचर की है, जब तक की, मतलब उस time तक आप उसको रिवो कर सकते हो, जब तक यहाँ पर आपको, return में कुछ आपको चीज इवाज, मतलब जो चीज़ आपको ना मिली हो, तब तक, उसके बाद बोलता है, रिवो केबल ब उसके बाद, आपका third kind आपका सदका और कराजा, हसन की बात करता है, जो कराजा, हसन, उसको पहले देख लेते हैं, यह बात करता है, आपका interest free loan की बात करता है, मतलब की loan आपने दे दिया, लेकिन उसके उपर कोई भी आपको interest देने की जुरते नहीं पड़ेगी, तो इनके regarding है बस इतना ही समझने इससे ज़्यादा कुछ आपके काम का नहीं है उसके बाद last आजावता आपका सद्का के regarding सद्का आपका होता है कि मतलब कोई भी ऐसी चीज का gift किया जाना जो कि religious motive के लिए अपने दे रखा हो जबकि gift क्या रहता है कि किसी भी secular purpose से आप अपनी property को gift में कर सकते हो लेकिन जहां पर आपका ये सद्का है वो आपका क्या रहेगा हमेशा religious purpose के लिए रहेगा जबकि एक situation और भी है कि जो gift है उसको revoke करा जा सकता है stage आपकी देखी जाती है अलग में आपको बता दोगा लेकिन जो सद्का होगा उसको आप किसी भी हालत में अगर property एक बार आपने किसी को दे दी अब मंदिर में कोई चीज दे के आते हो तो उसको वापिस नहीं ले के आ सकते है उसको आप वापिस नहीं ले सकते हैं उसको revoke नहीं करा जा सकता ऐसा ही दरगा पे कोई चीज आपने चदर बगार चड़ाई कुछ और करा है तो वो चीज आप वापिस उठा के नहीं ले के आ सकते हैं तो वो आपका एक तरीके से क्या रहता है कि मतलब defame करना एक तरीके से कह सकते हो मतलब कि ऐसा कोई भी प्रोपरटी है जो आपने ट्रांसफर हो जाता है तो वो आपका अरियत के अंदर आ जाता है मतलब कि कोई प्रोपरटी आपने ट्रांसफर कर दी है उसका जो भी प्रोपरटी का उनर्शिप और किसी भी तरीके के अदर रिटन के बदले में यह चीज नहीं दी गई है उसके बाद आपका एक दुरल मुक्तार नाम के जूरिस्ट रहे है उनकी एक स्टेट्मेंट है मतलब कि अगर बात करें किसी की हिबा के रिटन तो जहां पर आपके बिना किसी भी कंसिडेशन को ट्रांसफर करें जब आप ओनर्शिप को ट्रांसफर करें तो वो गिफ्ट बन जाती है हिबा बोला जाएगा जबकि यहां पर अरियत के अंदर क्या रहेगा ओनर्शिप जो आपके ओनर और प्रॉफिट है वो बनाया गया है मतलब कि आपने प्रोपर्टी का ओनर ना बना के आपने सिर्फ क्या किया यहां पे जो profit है उसी को आपने क्या कर दिया कि यहाँ पर उसका owner बना दिया property अपने पास रख ली तो वो आपके अरियत बने जाएंगे यह आपका एक definite period के लिए भी हो सकता है property का जो ownership है वो transfer नहीं होना चाहिए it does not devolve upon the heirs of the donny on his death अब जो चीज़ आप gift में property देते हो तो जब उसके heirs मर जाते हैं तो जो gifted property थी वो उसके heirs में चली जाएगी लेकिन in case अगर आपने profit of the property थी वो transfer करे हैं तो on the death of the person donny जिसको वो property दी गई है वो property वापिस उस donor के पास चली जाएगी in case of death of the donny और वो devolve नहीं होगी उस donor के as के उपर तो यह यहाँ पर आजाता है आपका जो अरियत है उसकी कुछ conditions अब वापिस आजाते हैं अपने topic के उपर topic आपका main बात करता है यहाँ पर कि किस situation में एक property को यहाँ पर जो gift में दिया गया था उस gift को आपर revoke कर सकते उसके regarding अब revoke आपका करने के लिए आपकी दो situation रहती या तो सुनी लोग में या फिर शिया लोग में अब शिया लोग के अंदर आपका declaration यह चीज़ बताता है कि अगर कोई भी person ऐसा जिसने यहाँ पर क्या किया था property gift करी थी वो अगर में यह declaration दे देता है एक declare कर दिया कि मैं आपको यह property वापिस नहीं दे रहा जी अब यह property में रहको वापिस चाहिए यह property मैं आपको नहीं दे रहा हूँ तो वो आपका शिया लोग के अंदर बोलता है जबकि सुनी में बोलता है कि यह through the court ही करी जा सकती है मैं तो पहले अगर उसको cancellation of the gift करना है तो पहले आपको court जाना पड़ेगा वहाँ से एक decree obtain करने पड़ेगी और plus जो डोनी person है उसकी भी consent आपको freely consent आपको obtain करने पड़ती है तब जाके आप अपनी property को यहाँ पे gift जो आपनी कर रखी थी उसको यहाँ cancel कर पाओगे और बात आती है आपकी before delivery और after delivery की दो तरीके से तो जहाँ पे आपकी बात होती है before delivery की उस case के अंदर क्या रहेगा before the delivery of the possession of the property the gift is not complete and the donor has unrestricted right to revoke it जहाँ पे property transfer नहीं हुई है तो इसका मतलब आपके possession में ही property है तो आप उसको यहाँ पे cancel कर सकते हो आपका unrestricted right रहेगा this is not revocation of the gift in the sense of taking back the subject of the gift or for the gift before delivery of the possession is not complete यहाँ पे बात होती है मतलब इसको आपने gift को revocation करना ना बोलके अपनी property को वापिस अपने हक में अपने under में लेना बोला जाएगा after delivery की बात करते हैं तो even after the delivery of the possession the donor has a right to revoke the gift under which the consent of the donny जहाँ पे donny की consent आपने obtain कर ली और by the formal decree of the court पहले court में गए हो उससे पहले क्या करे हो सबसे पहले आप है donny के बास जाएंगे वहाँ जाके बोलते हैं कि मेरे को यह property आपको gift में नहीं करनी है मैं इसको revoke करना चाहरा हूँ जब दोनों यहाँ पे consentual रह जाएगा आपका same sense के अंदर आपकी दोनों की consent हो जाएगी दोनों freely consent से तो फिर court में जाएंगे और इस gift को cancel करनी के decree है जो pass कर वा लेंगे the court will grant decree उस case के अंदर आपके दे सकती है लेकिन कुछ cases में यह आपे court decree pass नहीं करेगा कुछ exception है जहाँ पर मतलब कि donor जो person था वो मर चुका है अब उसकी घर वाले जाके बोले donny को कि हमारी property वापिस दो जो मेरे फादर आपको gift में देखे गए था तो allowed नहीं होगा उसके बाद बोलता है कि जब donny मर जाए अब donny मर चुका है जिसको property आपने दी वो मर चुका तो उसके heirs जो होंगे वो उस possession में आ जाएंगे property के possession में तो उसको वहाँ पे भी cancel नहीं कर सकते हैं कि आपके father को हमने property पहले दी थी अब हमें आप वापिस कर दो दी यह आपका allowed नहीं होगा उसके बाद आपका बोलता है कि कुछ आपके कुछ person आपके जो concern guarantee में या फिर prohibited degree के अंदर fall करते हो इस तरीके से कुछ हो सकते हैं या फिर marital obligation के अंदर मतलब की marital relationship के अंदर आती हो तो उन cases में आ सकता है या फिर सद्का की बात करें तो जहां पर आपका religious purpose के लिए आपने कोई भी property आपने दे दी थी तो उसको भी आप एक तरीके से cancel है जो नहीं करवा सकते हो तो यह यहां पर आपके revocation of the gift के अंदर आपके दो topic थे before delivery और after delivery अब आपका last topic आजाता है अपने एक तरीके से जो बात करता है अपनी मूशा के regarding अब यह मूशा क्या चीज़ होता है मूशा आपका होता है किसी भी person का कोई भी जो undivided interest है property का या फिर undivided share की बात करते है meaning में generally की undivided share in the property property के अंदर जो भी आपका हिस्सा है जिसको अभी तक है बंटाय नहीं गया joint family के अंदर जो भी property रहती है जैसे तो उनके regarding बात हो लिए है तो यह यहां पर रहते है लेकिन हिदाया यहां पर क्या बोलती है कि a gift of the part of thing which is capable of division is not valid unless the said part is divided of जब तक की मतलब कोई ऐसी property जिसको अलग किया जा सकते है लेकिन आपने अलग नहीं करा है तो तब तक उस property का gift है जो नहीं करा जाएगा तो यह आपकी मरने जाती यहां पर and separated from the property of the donor but the gift of the property which cannot be divided is valid यहां पर जिसको allowed मतलब कोई ऐसी चीज़े जो divide ही नहीं करी जा सकते है उसको दे देंगे वो तो valid रहेगा लेकिन कोई property ऐसी है जो कि आपकी divide करी जा सकती है और वो यहां पर divide नहीं करी गई है उसको अगर आप gift में दोगी तो वो अपने आप में एक valid बात नहीं मानी जाएगी मिनिंग के अंदर बात करें तो जो आपका मुशा वर्ड है वो मुशा वर्ड आपका निकल के आया है सायू वर्ड से अब यह सायू है उसका मतलब होता है undivided share in the property the rule as to the मुशा as let down in हिदाया अगर एक gift of the property आपका है part of the property है वो capable of division है वो आपका is not valid होगा unless the said part is divided off and separated from the property of the donor where as the gift of the individual thing is valid यह आपकी सेम बात रहती है अब अगर काइंट्स की बात करेंगे और एक हनाफी स्कूल है वो यहाँ पर क्या कर रहा है सिया और सुन्नी के अंदर आते है हनाफी स्कूल है वो आपके इसको recognize नहीं करते हैं मुशा को यह आपका पेटे का point है जो हो सकता है उसके बाद आपके काइंट्स के अंदर आएंगे तो मुशा in a property incapable of division की बात करें कि ऐसी कोई property बाग की in division जिसका आप बंटवारा करा ही नहीं जा सकता तो उस case के अंदर मतलब कि ऐसी कोई भी property जो की division जिसका incapable हो सकता है तो gift of an undivided share in the property मुशा which is not capable of division is valid यहाँ पे क्या हो सकता है कि इसका जो भी part आएगा जैसे मतलब बतारा है कि आपको undivided share है उसको यहाँ पे एक तरीके से validly दिया भी जा सकता है लेकिन हिदाया के हिसाब से वो बोलते है कि यह आपके valid नहीं है मुशा देखा जाए तो एक person का खुद का right है उसकी उपर property लेकिन वो divide नहीं होई ना भी divide नहीं होई इसका मतलब यह तो नहीं कि उसका right ही नहीं है property पे तो जिस जिससे उपर उसका dominion और right होगा वो उसको gift में दे सकता है तो यह आपका valid रहेगा उसके बाद बोलता है मुशा in the property capable of division इसके अंदर ऐसी कोई पर property जो की capable है जिसको अलग किया जा सकता है if the property is capable of division and the gift of मुशा will be irregular though not void under halfi low halfi low में यह आपका irregular मना जाएगा void नहीं होगा फिर आपका बोलता है कि gift by one heir to the another जो मतलब कि एक पसंद दूसरे को देता है तो उसके इसके अंदर क्या रहेगी अगर कोई भी property अपनी gift कर रहे है तो gift of मुशा by the heir to his co-air is valid अपने co-air को property दे सकता है gift of share in the company है वो भी आपकी दे जा सकती है वो भी valid रहेगा gift of undivided but divisible है तो उसके इसके अंदर भी आपकी यह चीज़े valid रहती है void नहीं होगी तो यह आपके मुशा के regarding चीज़े थी अब यहाँ पर अपने part 1 और 2 gift के उपर पूरा topic आपका complete हो चुका है इसके अंदर आपका कोई भी अगर query है तो मेरे को आप comment करके पूछ सकते हो अगली वीडियो के अंदर मैं आपको will के regarding पढ़ाऊँगा और साथ में हम लोग आज ही शायद मैं try करूँगा कि आपको box or act के अंदर कुछ provision आपको बता दी जाएं साथ में हमारा act चल रहा हर्याना rent control act उसको में मैं provide करवादूँगा जितना जल्दी हो सकेगा मैं सारी वीडियो आपको provide करवाता रहूँगा thank you so much for watching this video अगर वीडियो आपको पसंद आती है और यहाँ पर किसी तरीके से आपको अगर helpful लगती है तो वीडियो को like, share or comment करना ना भोले thank you so much again good luck for your examination